चलो आज सिखते हैं कुछ नया क्या सिखने वाले आज क्लास 12 का समाकजन चेप्टर है यहाँ पर उसका कोश्चन नंबर एकसरसाइस 7.1 का कोश्चन नंबर अठरा है यहाँ पर एक टिर कोश्चन नंबर ही तो यहाँ पर आप देखिए तेरे मस्त मस्त दोने इस कोश्चन का ले गए चेन तो यहाँ पर आपने चेन तो ले लिया इस कोश्चन का लेकिन इसको समझ भी लिजिया यहाँ पर देखिए sec x और bracket में sec x plus ten x और इसका पूरे का करना है अपने को समागलन तो यहाँ पर आपको सबसे मेले क्या याद होना चाहिए formulae तो formulae क्या है sec square x का जो समागलन होता है वो क्या होता है ten x और plus में c लगा दो और यहाँ पर एक और सुत्र देखिए आप formulae sec x और ten x का समागलन क्या होता है sec x plus में c लगा दो plus में c लगा ना आपको पता होगा क्यों लगा रहे हैं आप यहाँ पर देखिए तेरा ध्यान किदर है यह तेरा question इदर है यहाँ पर question को देखिए इसका solution करते आप यहाँ पर जो अपने को समागलन करना है तो सबसे पहले तो अपन क्या करेंगे इंटू करेंगे आगे इसका इंटू कर लेंगे sec x का पूरे bracket में तो क्या हो जाएगा sec x का sec x में करेंगे तो क्या होगा sec square x sec square x हो जाएगा और इसका अपन कर देंगे समागलने फिर plus में क्या है आपर sec x का into 10 x में होगा इसका इसमें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा अपना sec x into 10 x यह हो गया question अब यहाँ पर देखिए इसको देखो इसको देखो आपन क्या रख सकते हैं 10 x यह याद होना चाहिए आपको क्या sec square x का समाकलन होता है 10 x और sec x 10 x का समाकलन होता है sec x इतना सरल है बहुत यह आसान आसाने फॉर्मूल है तो बहुत अच्छे सा याद होने वाले आपको सारा कुछ समाकलन यह तो अभी बहुत सरल है और अच्छे सवाल भी आएंगे आपका पूरा chain उड़ जाएगा तो यहाँ पर देखिए आप इस question ने आपका उड़ाया कर नहीं उड़ाया yes or no comment section में comment करना यह तो बहुत सरल है यहाँ पर देखिए आप sec x का क्या कर देंगे अपन 10 x हो जाएगा इसका समाकलन plus में लिख देंगे इसका क्या होगा sec x और plus में सी लिख दो बस यह answer है और भी जो आपको question समझने हैं और जो भी topic समझना है उसको comment section में comment कर देना कर देना